Hello everyone, I welcome you all to the Vocab Show, आपकी vocab preparation के लिए वन stop solution. इस शो पर हम बात करते हैं पांच वर्ड्स, ऐसे वर्ड्स जो हमारे प्रीवियस ईयर एग्जाम्स में आ चुके हैं और जो आने वाले एग्जाम्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। यहाँ हम सिर्फ किसी वर्ड के सिनोनिम्स नहीं समझते हैं या उनको रट्टा नहीं मारते हैं, हम उस वर्ड को समझते हैं, उसका करेक्ट यूजेज देखते हैं कि सेंटेंस में वो वर्ड कैसे यूज़ होगा, उसका कॉन्टेक्स्ट क्या होगा। Because exams में सिर्फ सिनोनिम्स के जो क्वेश्चंस होते हैं वही नहीं आते, कॉम्प्रिहेंशन पार्ट भी होता है, वहाँ पर आपको ये चीज़ बहुत काम आएगी। तो चलिए शुरू करते हैं। सो, आज का पहला वर्ड है एमिकेबल। एमिकेबल का मतलब होता है इक्वालिटी जो फ्रेंडलीनेस की है ना, जो एब्सेंस ऑफ डिस्कॉर्ड की, जो हारमोनियस है, मतलब मिलनसार मिल है ना, कहते हैं ना कि लाइक ये बहुत मिलनसार आदमी है ना, तो मतलब क्या वो आप उसके बात करोगे तो आपको अच्छा लगेगा ना, वो फ्रेंडली रहेगा, वो दूसरों को जज नहीं करेगा, मतलब ऐसा रहेगा जिससे दूसरा कंफर्टेबल रहेगा ना, वो जो पूरा कन्वर्सेशन रहेगा वो एक फ्रेंडली रहेगा है ना, हारमोनियस रहेगा। So that is amicable. Okay, so amicable के सिनोनिम्स क्या होंगे? Friendly, harmonious, cordial and pleasant. Okay, so these are the synonyms of amicable. ऐसी चीज़ मतलब ऐसा कोई जो फिनोमेना जो फ्रेंडली है, हारमोनियस है, है ना। So let's see the synonym, sorry sentence here. The negotiations between the two parties were amicable. मतलब जो नेगोशिएशन थी दोनों पार्टीज के बीच में, दो पार्टीज के बीच में, बहुत फ्रेंडली थी, हारमोनियस थी, है ना। मतलब ऐसा कोई बहसबाजी नहीं हुई दोनों के बीच में, जो नेगोशिएशन हुई बहुत हारमोनियस हुई, ठीक है, बहुत ही आराम से हो गई। So let's see the next sentence, irreverence. अगर आप हमारे सेशन को लगातार देख रहे हैं तो आपको याद होगा कि हमने एपिसोड वन में डेफरेंस वर्ड की बात की थी। डेफरेंस था, डेफरेंस वर्ड का मतलब क्या होता है? टू शो रिस्पेक्ट, है ना, किसी का आदर करना या फिर लाइक सम्मान करना, है ना, that is deference. अब यहाँ पर इररेवरेंस है, that is opposite of it, है ना, इसका एंटोनिम था वो। तो इररेवरेंस का मतलब क्या होता है? Lack of respect for serious thing, मतलब कुछ चीज़ें हैं जो सीरियस हैं या फिर जिसकी सब रिस्पेक्ट करते हैं बट आप डिसरिस्पेक्ट करें, that is irreverence. That thing will be known as irreverence. Okay, that behaviour will be irreverence, irreverent, sorry. So uh, let's see uh, synonyms here: disrespect, empathy, contempt, irreverent. Okay, so किसी ऐसी चीज़ की uh, uh, कहते हैं अवहेलना करना या फिर उसका अपमान करना जिसकी सब रिस्पेक्ट कर रहे हैं, that is irreverence.
Let's see a sentence. His irreverence towards traditions upset some of the elders. मतलब कुछ ट्रेडिशंस थी जिस जिसकी उसने uh, कहते हैं ना अवहेलना की, अपमान किया, जिससे कुछ एल्डर्स थे, मतलब जो बड़े बूढ़े थे, वो नाराज़ हो गए। Okay, so this is irreverence. Next word is ceremonial. Ceremonial का मतलब क्या होता है? अब देखो सेरेमनी में क्या होता है, सेरेमनी में हम कुछ रिचुअलिस्टिक चीज़ें करते हैं, मतलब जो चीज़ें होती हैं, है ना। तो let's see इसका मीनिंग क्या होता है समझते हैं। कन्फरिंग और इन्वॉल्विंग नॉमिनल अथॉरिटी, मतलब कुछ ऐसी चीज़ जो हो रही है और इसमें नॉमिनल मतलब जो होती होती है, मतलब एक, एक तरह से रिचुअल है, उसको बस परफॉर्म किया जा रहा है, that is ceremonial, है ना, मतलब बहुत फॉर्मल तरीके से हो रहा है। जैसे कि हम बोलें कि कोई एग्जांपल लाइक आप किसी ऑर्गेनाइजेशन है, ठीक है, वहाँ पे बॉस का एक रूल है कि आ, हर सैटरडे को सब आ, साथ में लंच करेंगे, लाइक पूरा स्टाफ साथ में लंच करेगा, ठीक है, तो that is ceremonial lunch, okay. या फिर आ, हर वेडनेसडे को सब लाइक इनफॉर्मल क्लोथ्स पहन के आएंगे, okay, that is a ceremonial attire, okay, या फिर डे जो है, जो रिचुअल है, that is ceremonial, okay. So let's see the synonyms here: formal, ritualistic, ceremonious, stately, okay. तो these are ceremonial. So let's see the sentence. This event had a ceremonial aspect with formal rituals absorbed, observed, sorry. So वही चीज़ मैंने बताई कि मतलब जो इवेंट था वो उसमें सेरेमोनियल था वो, ठीक है, uh, उसमें सेरेमोनियल चीज़ें थी with for formal rituals, okay. So let's see our next word, propitiate. Propitiate का मतलब क्या होता है? प्रोपिशिएट का मतलब होता है टू विन और regain favour by doing something pleasing. मतलब किसी को ऐसे कहते हैं ना कि uh, ये मुझसे नाराज़ हो गया, इसके लिए मैं इसकी मनपसंद खाना बना के खिला देता हूँ, है ना, खिला देती हूँ, जो भी है। सो प्रोपिशिएट का मतलब क्या है कि मतलब कुछ ऐसी चीज़ें करना जो उसको पसंद है, जिससे वो खुश हो जाए और उसका फेवर उसको मिल जाए, है ना। मतलब वो आप बोल सकते हो चापलूसी या फिर मनाना बोल सकते हो, मनाना बोल सकते हो, या फिर आप उस, उस, उसकी, उसकी लाइक उसका विश्वास जीतना, आप इस तरह से बोल सकते हैं कि फेवर गेन करना है, ओके, मतलब उसको मना लेना, सिंपल सी बात। प्रोपिशिएट का मतलब मनाना। इसके सिनोनिम्स क्या होंगे? अपीस, है ना, किसी अप, कहते हैं ना अपीजमेंट पॉलिटिक्स है। अपीजमेंट क्या है? मतलब आप अपीजमेंट पॉलिटिक्स कब यूज़ करते हैं कि हम ऐसे बोलते हैं कि नेता लोगों को झूठे वादे कर रहा है, that is appeasement दे रहा है, राइट, अपीजमेंट पॉलिटिक्स।
So conciliate, pacify, placate. So these all are the synonyms of propitiate. Okay, propitiate का मतलब किसी के किसी को मनाना या फिर उसकी चापलूसी वगैरह करना, चापलूसी नहीं मतलब एक तरह से मनाना। So let's see the sentence, the offerings were made to propitiate the angry deity. ठीक है, मतलब वही चीज़ यहाँ पे एग्जांपल में दिया है कि ऐसा कुछ लोग मान लेते कि अगर हम ऐसा नहीं करेंगे तो भगवान रुष्ट हो जाएंगे, बट भगवान कभी रुष्ट नहीं होते हैं ना, लाइक ऐसा कहा जाता है, ठीक है, कि रुष्ट हो जाएंगे, तो उसके लिए कुछ रिचुअल्स कर रहे हैं वो लोग, that is कुछ चीज़ें ऑफर कर रहे हैं, that is propitiate करना है ना। So last word for today's episode is capitulate. Capitulate का मतलब क्या होता है? कैपिचुलेट का मतलब होता है cease to resist an opponent और अनवेलकम डिमांड, मतलब सरेंडर uh, कर देना है ना, हार मान लेना, that is capitulate. अपने आप को मतलब लाइक मैंने मैं हाथ खड़े कर लेना जिसे बोलते हैं ना, मतलब अब आप रजिस्ट ही नहीं कर रहे हैं, है ना, कोई भी चीज़ उसको रजिस्ट ही नहीं कर रहे हैं, that is capitulate. आप एक तरह से बोल सकते हो निहत्थे हो गए हो, आप कुछ अपने सबको छोड़ दिया कि जो होगा देखा जाएगा, तो that is capitulate. Surrender, yield, submit, relent, मतलब ये क्या है, ये सिनोनिम्स हैं उसके। सो कैपिचुलेट का मतलब हार मान लेना। Let's see the sentence here. Faced with overwhelming odds, the army choose to capitulate. मतलब कुछ ऐसी चीज़ें हुई मतलब जो उनके बिल्कुल आ, सोचा नहीं था उससे अलग हो गई, एंड उसके बाद आर्मी ने चूज़ किया कि अब सरेंडर कर दो, अब कुछ नहीं हो सकता, ठीक है, हार मान ली एक तरह से। Okay, so the these were the five words for today's session. Uh, let's have a quick revision before uh, saying goodbye. First word was amicable. Amicable का मतलब क्या होता है? फ्रेंडली, हारमोनियस, कॉर्डियल। ओके, मतलब uh, बहुत ही मित्रतापूर्ण या फिर बहुत ही अच्छी वाइब देने वाला इंसान है, फिर वो जो कन्वर्सेशन थी बहुत अच्छी थी। ओके, इररेवरेंस। इररेवरेंस का मतलब क्या होता है? Disrespect, impiety, contempt, irreverent. Okay, ceremonial. Next word was ceremonial, and इसका मतलब होता है फॉर्मल, रिचुअलिस्टिक, सेरेमोनियस, है ना, involving only nominal authority. And next word was propitiate. Propitiate का मतलब क्या होता है? क्या होता है? मनाना, है ना, अपीज करना, कंसीलिएट, पैसिफाई, मतलब किसी के लिए ऐसी चीज़ें करना जो उसको पसंद है, जिससे वो मान जाए। And the last word was capitulate, हाथ खड़े कर देना, हार मान लेना, सरेंडर करना, yield. Okay, submit, submission, that is, these are the synonyms. So that's all for today's session. I hope uh, you like these sessions. Uh, if you do, please subscribe to the channel and be regular. Okay, I will see you in the next one. Bye bye.